2. स्वा मुल्यांकन एक युवक परदेश ना एक स्टोर मा दाखल थायो दुकानदार साथे नम्रताथी वाद करी ने तेने पबलिक फोन वापरवानी मंजूरी मागी दुकानदारे हाप आड़ी युवक ना हाथ मैला अने खराब हता एटले इस स्पीकर फोन पर वाद करतो हतो अन्यकोई ग्राह के समय स्टोर मा हाजर नौ होवाथी दुकानदार एनी वाद ध्यान्थी साम्बली रहो हतो सामा छेडे कोई स्थरी वाद करी रही आती मेडम तमे मने तमारे त्या लौन कापवा नू काम आपी शको खरा नहीं भाई लौन कापवा माती में मानस राखेलो छे मेडम अत्यारे तमारे त्या राखेल मानस ने जे पगार आपता होए तेना करता अर्धा पगार थी हुँ लौन कापी दैश ना भाई, हाल लौनकापपपानु काम जे मानस करे छे, तेना थी मने कोईज फर्याद नथी मेडम, लौनकापपपानी साथे हुँ घरनी आजु बाजुनो रस्तोपन साफ करी आपिश, अने ए पन कोई वधारानी रकम वगर ना भाई, आभार, मने हमना बिजी कोई व्यक्तिनी जरूर न थी, मैं रोकेला मानस्ती मने पूरो संतोष छे आटली वाजचीत पूरी करीने खुश्कुशाल चहरे, ए युवके फोन नूस्पीकर बंद कर्यो दुकांदार नों फरी एकवार आभार मानी ने ए जवानी तयारी करतो हतो, ए जवक्ते दुकांदारे एने पासे बोलाव्यो एनी बधी वाजचीत साम्भली ने ए पन खुश्टै गयो हतो पेलिस्त्रिये काम आपवानी ना पाड़ी छता, युवक ना चहरा पर निराशानी कोई रेखानो हती के ए जराय उदास पन नहतो थायो दुकमा एनी एक खुमारी एने स्पर्शी गाई युवक, पेलीस्त्री ए काम आपपानी ना पाड़ी तो पन तु खुश रही शक्यो ए वात मने खूप स्पर्शी गई छे एने भले ना पाड़ी, परन्तु हुँ तने काम आपपा तैयार चुँ बोल, मारे त्या काम करेश? ना पन दिकरा, हमणा तो तु पेलीस्त्री ने काम माटे रित्सर नी आजी जी करी रहो हतो काम नौतू जोईतू, तो पच्छी एवू शा माटे कहतो हतो नहीं साहिब, हुँ एज मेडम ने त्या काम करूछू आतो मारू काम केवू छे एट तपास्वा माटेज में एमने फोन करेलो जेथी करीने मारा काम अंगे मने ख्याल आवे